बात करने वाले हैं UPSC EXAM 2021 postponed होगा या नहीं, इस टॉपिक पे हम चर्चा करेंगे। जैसा कि पिछला बार आप लोगों को पता है कि पिछला बार भी कोविड आया था, लेकिन इतनी हालात ख़राब नहीं थी, तो पिछला बार टाइम से लिया गया था यूपीएससी का एग्ज़ाम, मैं भी दिया था पिछला बार। लेकिन इस बार की स्थिति कुछ और लग रही है। इस बार केस ज़्यादा आ रहा है, बहुत ज़्यादा केसें बढ़ रही है, अस्पतालों में जगह नहीं है, ऑक्सीजन की कमी है, तमाम सारी दिक्कतें आ रही है। तो ऐसे में आप लोगों के भी मन में प्रश्न उठ रहा होगा कि विभिन्न सारे एग्जाम, यूजीसी नेट कैंसिल हो गया, ईपीएफओ एग्ज़ाम जो था जिसका एडमिट कार्ड आ गया था ये भी कैंसिल हो गया, एसएससी सीएचएसएल का एग्ज़ाम कैंसिल हो जाता है, तमाम सारी एग्ज़ामें जो है जो कैंसिल हो गया, झारखंड पीसीएस कैंसिल हो गया, सॉरी postponed हो गया, तमाम सारे एग्ज़ामें जो है postponed हो रहा है। तो यूपीएससी एग्ज़ाम डेट को लिखो, देखो आज से, अभी से भी आज मतलब तीन तारीख हो गया, तो इकतीस दिन मत मान लो अट्ठाईस उनतीस दिन इधर बचता है और मतलब सत्ताईस दिन इधर, पचपन छप्पन दिन बचता है कुल मिला के। तो ऐसे में यदि देखो, यदि वैक्सीनेशन के बाद एक तारीख से अठारह साल से ऊपर के लोगों को वैक्सीन का सरकार ने बोला गया था कि दिया जाएगा, तो अगर देखो ठीक हो जाती तो यूपीएससी है, एग्ज़ाम ले भी सकता है और नहीं भी ले सकता है। तो ऐसे में आपके पास जब भी मतलब नोटिफिकेशन आएगा मैं तुरंत इस पर अपडेट करूंगा आप लोगों के लिए। लेकिन आपके पास जो लोग नए लोग एग्ज़ाम दे रहे हैं उस लोगों को मैं कहना चाहूँगा कि आप सब लोगों के पास एक बहुत ही अच्छा मौका है इस बार रिजल्ट लेने का। अच्छी तरीके से आप लोग तैयारी में लग जाए, क्योंकि हो सकता है कहीं postponed होकर आगे भी डेट जा सकता है। अगर नहीं भी जाता है फिर भी अभी बहुत समय है, अभी भी एग्ज़ाम निकाला जा सकता है। तो ऐसे में आप लोग अपना शॉर्ट्स नोट वगैरह, शॉर्ट नोट जो है बनाना शुरू कर, जैसा कि पिछला बार का ये पेपर है, पिछला बार मैं भी एग्ज़ाम देने गया था, आप लोग देख सकते हो। पिछला बार जो था एग्ज़ाम में करंट अफेयर नहीं आया था लगभग लगभग, तो कुछ लोग इस बार भी कह रहे हैं, देख रहा हूँ मैं भी कि करंट अफेयर नहीं गया। ऐसा नहीं है, आप लोग करंट पढ़ना नहीं छोड़े, करंट पढ़ते रहे अपना। यूपीएससी में कोई ठीक नहीं रहता है, किसी बार हिस्ट्री से बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आता है तो कभी-कभी पॉलिटी बहुत ज़्यादा दे दिया जाता है। तो ऐसे में हर सब्जेक्ट पे आप लोग टाइम दें और शॉर्ट शॉर्ट में जो है अपना नोट वगैरह बनाना शुरू कर दे। इस तरीके से देख रहे हम लोगों ने पूरी तरीके से बनाना शुरू कर दिया हूँ। बनाऊंगा कोई और नेक्स्ट वीडियो जिसमें आपको नोट्स के बारे में बताऊंगा कि पॉलिटी की कैसे नोट्स बनाना है, कैसे पढ़ना है, हिस्ट्री कैसे करना है, आर्ट एंड कल्चर पे क्या करे, ठीक है ना, तमाम सारी चीज़ों पे बनाएंगे। तो बाकी आप सब लोगों को मैं यही कहना चाहूँगा अंत में निष्कर्ष कि एग्ज़ाम डेट अभी postponed होने के लिए होने के लिए कोई ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं आया है यूपीएससी की साइट पे, तभी आप लोग निश्चिंत रहे और जैसे ही आता है मैं आप लोगों को तुरंत इन्फॉर्म करूंगा। तो बाकी आप सब लोगों को धन्यवाद।